आप लोगों ने देखा होगा आपके Facebook ads manager में एक बहुत ही नया तरीका आ गया है Facebook ads को रन करने का। इस तरीके से advantage plus shopping campaign आने लग गया है। या अगर आप lead campaign शुरू करते हैं तो आपको इस तरीके से दिखेगा Tailored लीड्स campaign. तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ये Tailored लीड्स campaign या advantage plus Shopping campaign क्या होता है, ये कैसे मैनुअल सेल्स campaign से अलग है जो कि पहले एक स्टैंडर्ड तरीका होता था किसी भी Facebook ads की campaign को बनाने का। तो इस पूरी प्रोसेस में मैं step by step go through करूंगा और आपको डिफरेंसेस बताऊंगा, साथ ही ये बताऊंगा कि कब आपको कौन सी campaign यूज करने की जरूरत है। तो दोस्तों आजकल जब भी आप नई campaign क्रिएट करते हैं मोस्ट ऑफ द केस में ये आप ऑप्शन आपको मिलेगा केवल सेल्स के और लीड्स के केस में। अगर आप सेल्स पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू करेंगे तो आपको ऐसा लिखा हुआ मिलेगा advantage plus Shopping campaign. अगर आप लीड्स पे क्लिक करेंगे और कंटिन्यू करेंगे तो आपको ऐसा लिखा हुआ मिलेगा Tailored लीड्स campaign. अब मैं आगे आपको advantage plus Shopping campaign के साथ समझाते जाऊंगा, वही डिफरेंसेस जो इसमें है वही Tailored लीड्स campaign में भी आपको मिलेंगे। तो सबसे पहली चीज आपको ये देखने मिलेगी कि इसके ऊपर कुछ अट्रैक्टिव फीचर्स बने हुए हैं, जैसे कि स्ट्रीमलाइंड है, ये टेलर्ड है, ये बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं। यानी कि इसमें आपको बताया गया है maximise performance, find new customers, preset settings include automatic placements, lowest cost bid strategy and more. तो दोस्तों फेसबुक की तरफ से आपको काफ़ी रुझान दिया जा रहा है, काफ़ी अट्रैक्टिव बनाया गया है कि आप इस campaign को यूज़ करें। और जो पुराना स्टैंडर्ड तरीका था उसको नाम दे दिया गया है मैनुअल सेल्स campaign और इसको बिल्कुल भी अट्रैक्टिव नहीं बनाया गया है। तो चलिए हम इसको कंटिन्यू करते हैं यहीं पे क्लिक करके, और एक दूसरे टैब में मैं मैनुअल सेटअप को क्लिक करके कंटिन्यू करता हूं ताकि मैं आपको डिफरेंसेस समझा पाऊं। तो दोस्तों advantage plus Shopping campaign में आप देख सकते हैं कि इसमें campaign लेवल है और उसके बाद डायरेक्ट एड्स लेवल है। इसमें एडसेट लेवल आपको देखने को नहीं मिल रहा है। जबकि आप मैनुअल campaign शुरू करते हैं तो आपको उसमें campaign लेवल, एडसेट लेवल और एड्स लेवल, ये तीनों लेवल देखने को मिलते हैं। अब हम एडवांटेज campaign में आगे बढ़ते हैं तो आप देखेंगे कि campaign लेवल पे क्या क्या इंफॉर्मेशन है। तो नाम है, आप अपना कन्वर्जन सेलेक्ट कर सकते हैं, आप अपना पिक्सल सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑडियंस की लोकेशन आप सेलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पे बजट वगैरह आप डाल सकते हैं। और उसके बाद ये आपको खुद ही कुछ बेस्ट परफॉर्मिंग एड्स में से सजेस्ट करता है कि कौन सा एड आपको यूज करना चाहिए। ये जरूरी नहीं है हमेशा सजेस्ट करे, ये कई बार सजेस्ट करता भी है और कई बार नहीं भी करता है। बट यहाँ पे अगर आपके अकाउंट में पुराने बेस्ट परफॉर्मिंग एड्स हैं तो वो आपको यहाँ पे विद नंबर ऑफ कन्वर्जन्स लिखे हुए दिखते हैं। तो बस इतनी सी ही चीजें हैं यहाँ पे जो आपको दी गई हैं जिसका आपके पास कंट्रोल है advantage plus Shopping campaign में। जबकि आप मैनुअल campaign में अगर campaign लेवल पर रहते हैं तो यहाँ पे आपको काफी ऑप्शन मिलते हैं, जैसे campaign नेम के बाद आपको बाइंग टाइप आप चेंज कर सकते हैं, campaign ऑब्जेक्टिव आप अभी भी चेंज कर सकते हैं, कैटलॉग अगर आपको यूज करना है तो वो भी चेंज, तो वो भी आप क्लिक कर सकते हैं, ए बी टेस्टिंग कर सकते हैं और एडवांटेज campaign बजट को भी चालू कर सकते हैं। उसी के साथ इसके एडसेट लेवल में भी आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं जो कि हमारे लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। ये मैनुअल campaign में मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें आप कन्वर्जन सेलेक्ट कर सकते हैं, कहाँ पे आपको कन्वर्जन करवाना है। फिर आप परफॉर्मेंस गोल्स में आपको दो गोल्स मिलते हैं। उसके अलावा अदर गोल्स पे आप क्लिक करते हैं तो बहुत सारे और भी गोल्स मिलते हैं जो कि आपको एडवांटेज प्लस शॉपिंग में नहीं मिल रहे हैं। इसके बाद आप पिक्सल चूज कर सकते हैं, कॉस्ट पर रिजल्ट आप चूज कर सकते हैं, शो मोर ऑप्शंस में जाएंगे आप तो एट्रीब्यूट सेटिंग भी चेंज कर सकते हैं, when you get charge, delivery type, dynamic creative भी आप इसमें बना सकते हैं। इसके अलावा बजट तो उसमें भी आपने देखा, इधर आप ऑडियंस भी मैनुअली बहुत सारी डाल सकते हैं, जबकि एडवांटेज प्लस Shopping Campaign में आप बस ऑडियंस की लोकेशन डाल सकते हैं, ऑडियंस चूज नहीं कर सकते। इसके अलावा एक और बड़ी बात कि प्लेसमेंट्स में आप जो है यहाँ पे कोई सा भी प्लेसमेंट चूज कर सकते हैं, बहुत सारे फिल्टर है, ब्लॉक कर सकते हैं, कंटेंट टाइप कर सकते हैं, टॉपिक एक्सक्लूजन कर सकते हैं, या तो फिर आप प्लेसमेंट में मैनुअल प्लेसमेंट करके आप एक एक प्लेसमेंट को चूज कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शन आपके एडवांटेज प्लस Shopping Campaign में नहीं है। ये देखिए, जैसा आप देख सकते हैं एडवांटेज प्लस Shopping Campaign में campaign लेवल पे मैं आपको फिर से दोहरा देता हूँ, नीचे सजेस्टेड एड्स हैं, उसके पीछे ऑप्टिमाइजेशन एंड डिलीवरी, यहाँ पे बजट, बजट के ऊपर रिपोर्टिंग, ऑडियंस की केवल लोकेशन डालने का ऑप्शन है, पिक्सल चूज करो, अपनी वेबसाइट चूज करो और नाम डालो, काम खत्म। तो यहाँ तक आपने देखा दोस्तों कि आपको एडवांटेज प्लस Shopping Campaign में बहुत सारी चीजें प्रीसेट मिल रही हैं, या इनको दूसरे शब्दों में कहें कि आपके पास कोई कंट्रोल नहीं है उनको चेंज करने का। तो यहाँ पे सी ऑल प्रीसेट सेटिंग्स की बटन भी आती है एडवांटेज प्लस Shopping Campaign में, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये बता रहा है कि भैया आपका ऑब्जेक्टिव यहाँ पे प्रीसेट है, आपकी बिडिंग स्ट्रेटेजी जो कि हाईएस्ट वॉल्यूम है वो भी डायनेमिक क्रिएटिव आपका बंद रहेगा, प्लेसमेंट आपको एडवांटेज प्लस प्लेसमेंट ही आप सिलेक्ट कर सकते हैं, मतलब वो प्रीसेट है यहाँ पे। Customize optimization for ad delivery जो है वो कन्वर्जन ही रहेगा, एज 18 या उसके ऊपर रहेगी, एज में भी आप कोई सिलेक्शन नहीं कर सकते। ये हैं आपके सारे presets advantage plus Shopping Campaign में। तो दोस्तों हमने बहुत बड़ा डिफरेंस देखा मैनुअल campaign के एडसेट लेवल पे और campaign लेवल पे, जब हमने उसको कंपेयर किया एडवांटेज प्लस Shopping Campaign के साथ। अब हम एडवांटेज प्लस Shopping Campaign का एड्स लेवल देखते हैं और मैनुअल campaign का भी एड्स लेवल देखते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं दोस्तों एड का नाम, पेज सेलेक्ट करना, मैनुअल कैटलॉग और क्रिएटिव सोर्सेज, क्रिएटिव सोर्सेज में मैनुअल कैटलॉग, फॉर्मेट में सिंगल इमेज। वहीं जब आप मैनुअल campaign में आप देखते हैं तो नाम सेलेक्ट करना, पेज सेलेक्ट करना वही है, सेटअप में मैनुअल कैटलॉग और इसमें एक और ऑप्शन है एडवांटेज प्लस क्रिएटिव कैटलॉग। वहीं जब हम एडवांटेज प्लस Shopping Campaign में स्क्रॉल करके नीचे जाते हैं एड्स क्रिएटिव वाले सेक्शन में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राइमरी टेक्स्ट, मीडिया चूज कर सकते हैं, क्रिएटिव चूज कर सकते हैं, फिर उसके बाद primary text, headline, description and call to action. वहीं जब आप एड क्रिएटिव लेवल पे जाते हैं मैनुअल campaign में तो आप देख सकते हैं media, primary text, headline, description, call to action, यानी कि कोई चेंज नहीं है। उसके भी नीचे जब हम जाते हैं डेस्टिनेशन लेवल पे शॉपिंग प्लस campaign में, तो आप देखते हैं website URL, display link, primary destination, secondary destination. वहीं आप मैनुअल campaign में जब नीचे जाते हैं डेस्टिनेशन में तो website URL, display link, browser ads on, instant experience, Facebook event, कुछ कुछ ऑप्शन ज्यादा हैं, हालांकि उन जनरली उन ऑप्शंस को हम चूज नहीं करते हैं। फिर नीचे ट्रैकिंग आ जाता है, वैसे ही एडवांटेज प्लस Shopping Campaign में भी ट्रैकिंग आ जाता है। तो दोस्तों यहाँ तक आपने देखा कि एडवांटेज प्लस Shopping Campaign और मैनुअल या स्टैंडर्ड तरीके से जो campaign बनाई जाती थी उसके एड्स के लेवल में कोई खास डिफरेंस नहीं है। बहुत ही माइनर चीजें हैं जो कि मैनुअल में ज्यादा हैं, जिनका हम अधिकतर यूज नहीं करते, और मोटी मोटी लगभग 90% या 95% कह लें चीजें सेम टू सेम है एडवांटेज प्लस Shopping Campaign में और मैनुअल कैंपेन में। इसका मतलब ये हुआ कि सारा जो प्रीसेट्स है वो कैंपेन लेवल पे और एडसेट लेवल पे किया है फेसबुक ने आपके लिए, जब आपको वो ये कहता है कि एडवांटेज प्लस Shopping Campaign है या टेलर्ड लीड्स कैंपेन है, यानी कि पहले से बनी हुई सेटअप की हुई कैंपेन है आपके लिए। तो दोस्तों यहाँ सवाल उठता है कि क्या ये एडवांटेज प्लस Shopping Campaign हमारे लिए फायदेमंद है या फेसबुक इसमें हमें गुमराह कर रहा है और उसका फायदा देख रहा है। तो दोस्तों फेसबुक की इसके पीछे दो प्रकार की सोच है। पहली ये कि जब नौसिखिए लोग, बिगनर्स लोग जब Facebook Ads चलाते थे और सभी चीजें मैनुअली सेटअप करते थे तो उनके पास थोड़ी नॉलेज की कमी होने के कारण वो एक बेकार कैंपेन क्रिएट कर लेते थे, अपने हिसाब से मैशअप कर लेते थे और उनको परफॉर्मेंस अच्छा नहीं आता था, जिससे उनके मन में ये फीडबैक जाता था कि फेसबुक एड्स से उनको फायदा नहीं हो रहा है और इससे फेसबुक को नुकसान होता था। तो फेसबुक ने सोचा कि क्यों ना बहुत सारी ऐसी चीजें प्रीसेट कर दी जाए जिनसे बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है कि अच्छा ही रिजल्ट आएगा, ताकि कोई भी बिगनर अगर कैंपेन बनाता है तो मोस्ट टू मोस्ट प्रोबेबली उसकी कैंपेन अच्छी चलेगी और उसको प्रॉफिटेबल रिजल्ट मिलेगा। पर दोस्तों जैसे कि अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो बहुत ज्यादा संभावना है कि आप पहले से एड्स चलाते आ रहे हैं और आपको बहुत ज्यादा मैनुअल सेटअप करते आता होगा। तो ऐसे केस में कोई जरूरी नहीं है कि आप एडवांटेज प्लस Shopping Campaign पे ही जाएं, आप मैनुअल में भी अगर आप जानते समझते हैं तो अपनी कैंपेन बना सकते हैं। हालांकि एडवांटेज प्लस Shopping Campaign एक टाइम सेविंग तरीका है अगर आप ओपन कैंपेन बनाना चाहते हैं, यानी कि आप अगर अपनी कैंपेन में टारगेटिंग ओपन रखना चाहते हैं, एज लिमिट ओपन रखना चाहते हैं, तो एडवांटेज प्लस Shopping Campaign अगर आप चूज करते हैं तो इससे आप टाइम ही बचाते हैं और आप अपनी फटाफट कैंपेन बना लेते हैं। दूसरी चीज दोस्तों मैं यहाँ आपसे ये कहना चाहूंगा कि एडवांटेज प्लस Shopping Campaign कह लो या टेलर्ड लीड्स कैंपेन कह लो, ये दोनों ही बहुत ही ज्यादा एआई बेस्ड कैंपेन है फेसबुक एल्गोरिदम की, जिसमें फेसबुक अपनी पावरफुल एआई का यूज करता है आपको बेस्ट टू बेस्ट रिजल्ट देने में। तो आपको हमेशा advantage plus shopping campaign try करके जरूर देखना चाहिए। और अगर आपके एड अकाउंट में पुराना रिकॉर्ड से पुराने परचेसेस हैं या पहले से लीड्स आती रह रही है तो बहुत ज्यादा संभावना है कि एडवांटेज प्लस Shopping Campaign या टेलर्ड लीड्स कैंपेन आपके लिए काफी प्रॉफिटेबल रहेगी, क्योंकि ये बहुत ही ब्रॉड ऑडियंस पे चलती है तो ये पूरा अपने हिसाब से डिसाइड करती है। बस आपका जो क्रिएटिव है और जो आपका टेक्स्ट है वो तो बहुत ही क्लियर होना चाहिए, जो क्या कहना चाह रहा है, किस प्रोडक्ट की बात कर रहा है। और दूसरी बात, आपका जो क्रिएटिव है प्रॉपरली एंगेजिंग होना चाहिए, अच्छा क्रिएटिव होना चाहिए। अगर ये सारी चीजें सही प्लेस हो जाती हैं तो एडवांटेज प्लस Shopping Campaign आजकल के समय में एक बेस्ट ऑप्शन है। पर दोस्तों बेस्ट से मतलब मेरा ये नहीं है कि आप मैनुअल कैंपेन ना बनाएं, क्योंकि मैनुअल कैंपेन में आप रिटारगेटिंग कर सकते हैं, रीमार्केटिंग कर सकते हैं, आप अलग-अलग इंटरेस्ट पे टारगेटिंग कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से चीजों को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं, जो ऑप्शन आपके पास एडवांटेज प्लस शॉपिंग में नहीं मिलते। तो इन शॉर्ट अगर आप बिगनर हैं तो आप एडवांटेज प्लस Shopping Campaign पे जाएं अगर आपको सेल्स करनी है, और आप टेलर्ड लीड्स कैंपेन पे जाएं अगर आपको लीड्स चाहिए। इंटरमीडिएट हैं या बहुत पहले से एड्स चलाते आ रहे हैं तो आप मैनुअल कैंपेन भी अपने हिसाब से सेटअप कर सकते हैं, उसको भी ओपन या टारगेटेड रख सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझे व्हाट्सएप करके मुझे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, आप मेरे से कंसल्टेशन भी ले सकते हैं। अगर आपको मेरा समझाना पसंद आता है तो आप मेरे कोर्सेज से भी सीख सकते हैं गूगल एड्स और फेसबुक एड्स चलाना। साथ ही साथ अगर आप गूगल एड्स या फेसबुक एड्स को मैनेज करने की सर्विसेज लेना चाहते हैं तो भी आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए स्क्रीन के नंबर पर।